तो दोस्तों देखिए ये छोटा मछली बना करके धोया हो चुका है, आगे आपको दिखाते हैं। और मसाला भी पीसा हो चुका है। चलिए अब मसाला को मिला लेते हैं। मिर्ची, लहसुन, अदरक का पेस्ट डाल दिया, ये थोड़ी हल्दी भी डाल देते हैं और थोड़ा सा अब धनिया का कमी है तो ये रही धनिया, और धनिया को भी मिला लेते हैं इसमें और हल्के हल्के हाथ से अब इसको मिलाते हैं। धीरे धीरे इसको मिलाना है, अगर जल्दी से मिलाऊंगा, ताकत लगा के मिलाऊंगा तो ये टूट जाएगी, इसका स्वाद अच्छा नहीं फिर लगेगा। इसको धीरे धीरे मिला लेते हैं। अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब बारी आती है इसे पकाने की। तो तेल गरम होने के लिए दे चुके हैं, इसको अच्छे से गरम होने के लिए दे देते हैं। तेल गरम हो चुकी है और प्याज अभी लाल हो रहे हैं, इसको अच्छी तरीके से लाल हो जाने देते हैं। देखिए ये प्याज भी अच्छे तरीके से लाल हो चुके हैं। अब बारी आती है मछली देने की। तो ये इसमें मछली को डाल चुके हैं और थोड़ी देर इसको ऐसे ही रहने देते हैं। थोड़ा सा पानी को सूखने के लिए दे देते हैं। अच्छे से ये मछली लाल हो चुका है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, इसलिए डाल देंगे कि अच्छे से ये पक सके और इसको ढक्कन से छुपा के थोड़ा गलने के लिए देते हैं।